Hey everyone, अस्सलाम वालेकुम I am Nahid Fatima and welcome to my channel. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं बना रही हूँ Chicken Changezi की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी रेसिपी होती है। अक्सर हम रेस्टोरेंट और होटल में इसको ऑर्डर करते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने लिया है डेढ़ किलो chicken. उसमें मैं ऐड कर रही हूँ three table spoon ginger garlic का paste, salt to taste add करूँगी, एक नींबू का रस। ये बड़ा नींबू है, बड़े साइज़ का। अगर आपके पास छोटे हैं तो आप दो ले लें। मेरे पास बड़े नींबू तो मैं एक ऐड कर रही हूँ। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे टू tbsp kashmiri लाल मिर्च, जो कि तीखी कम होती है, कलर के लिए हम ऐड करेंगे, क्योंकि Chicken Changezi का कलर थोड़ा सा रेड रेड होता है तो इसके लिए हम ले रहे हैं हंड्रेड grm dahi. ये बंधी हुई दही है, इसमें पानी नहीं है। kashmiri लाल मिर्च ऐड कर दें और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे हम। मिक्स करने के बाद इसको मैं मैरिनेट करने रखूँगी डेढ़ से दो घंटे। वक्त नहीं है तो आप आधे घंटे भी रख सकते हैं। एक ग्रिल पैन लूँगी, उसमें थोड़ा सा oil ऐड कर रही हूँ मैं। oil ऐड करने के बाद हम इसमें अपने मैरिनेटेड chicken को ऐड करेंगे और इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर अलट पलट के ग्रिल करेंगे। 10 से 12 मिनट में ये ग्रिल हो जाएंगे chicken हमारे। और इसको बढ़िया से ग्रिल करने के बाद हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। मैंने कई सारी chicken की recipes अपने चैनल पे अपलोड करी है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे शेयर कर दूंगी, आप ज़रूर से उसे भी जाकर चेक करें, देखें और उसे भी बनाएं। और प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दें, इससे मेरी आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। तो ये हमारे हमारे chicken ग्रिल हो गए हैं बहुत बढ़िया से, कलर भी आ गया है इन पर बहुत अच्छा सा। अब मैं इसको निकाल लूँगी, एक प्लेट में इसे निकाल लूँगी बाहर। उसके बाद मैं एक पतीला ले रही हूँ, उसमें ऐड कर रही हूँ 200 grm रिफाइंड oil. आप घी या बटर भी ले सकते हैं। 500 grm onion है स्लाइस की हुई, आधा किलो, इसको भी ऐड कर रही हूँ मैं। और इसको चलाते हुए हाई फ्लेम पर हमें गोल्डन करना है। जैसे ही प्याज हमारी हल्की गोल्डन हो जाएगी, हम इसमें डालेंगे cashew nuts यानी कि kaju. 15 से 20 kaju के पीसेस हैं, इसे भी मैं ऐड कर रही हूँ। और कुछ सेकंड्स के लिए इसको भी हम प्याज के साथ फ्राई करेंगे और इसको हम निकाल लेंगे बाहर। और निकालने के बाद इसको हम ठंडा कर कर इसका पेस्ट बना लेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड करके, पानी ऐड करके इसका फ़ाइन पेस्ट बनाना है हमें। और प्याज निकालने के बाद उसी पतीले में हम कुछ होल स्पाइसेस ऐड करेंगे, खड़े गरम मसाले, तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग, इलायची और काली मिर्च। इसको कुछ सेकंड्स के लिए हम स्प्लेटर होने देंगे ताकि इनकी खुशबू oil में रिलीज़ हो जाए अच्छे से। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थ्री tbsp अदरक लहसुन का पेस्ट यानी कि ginger garlic का पेस्ट। और इसको भी हम हाई फ्लेम पर भूनेंगे ताकि इसकी कच्ची स्मेल जो होती है अदरक लहसुन की वो निकल जाए।
और मैंने चार बड़े साइज़ के टमाटर की प्यूरे बना करके रखी है, इसे भी मैं ऐड कर रही हूँ। अब जाएंगे इसमें dry spices, two teaspoon red chilli powder, two tablespoon coriander powder, one teaspoon cumin powder, salt according to test और टर्मरिक पाउडर हाफ टी स्पून, धनिया, हल्दी, मिर्च, नमक और ज़ीरा पाउडर चले गए इसमें। इसको हम भूनेंगे ऑयल रिलीज़ होने तक। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हंड्रेड ग्राम दही, सौ ग्राम दही है, इसको भी ऐड करके इसका भी पानी सूखने तक हम इसको अच्छे से भूनेंगे। जैसे ही ये दही का पानी सूख जाएगा, इसमें हम जो ने हमने जो onion और cashew nuts का पेस्ट पेस्ट बना कर रखा है, प्याज और kaju का, उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। जब हमारा मसाला अच्छे से भुन जाए उसके बाद ही प्याज का पेस्ट डालें, क्योंकि प्याज तो ऑलरेडी फ्राई है, उन उसे भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। मिक्स करेंगे इसको अच्छे से और मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे अपने ग्रिल किए हुए chicken को। और chicken डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप इसको नान या फिर रोटी के साथ सर्व कर रहे हैं तो इसकी ग्रेवी थिक ही रखें, ज़्यादा पतली करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप राइस या पुलाव के साथ सर्व कर रहे हैं तो इसको थोड़ी सी पतली कर लें। इसमें मैं डाल रही हूँ one tbsp kasuri methi, one tbsp garam masala, पाँच से छः हरी मिर्च है, थोड़ी सी चीर ली है मैंने बीच से, और इसमें डालूँगी मैं fresh cream, एक से डेढ़ कप के अराउंड ये fresh cream है, इसे भी ऐड कर रही हूँ। और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे से एक मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम गर्म पानी ऐड करेंगे, इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए ठंडा पानी ना डालें, गर्म पानी डालकर इसको सालन इसका लगाएं। अगर आपको नान के साथ सर्व करना है तो बहुत हल्का पानी डालें इसमें। मैं राइस के साथ सर्व कर रही हूँ इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल रही हूँ। और इसको हम ढक कर पकाएंगे आठ से दस मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर। ग्रेवी बहुत अच्छे से पक चुकी है, chicken Chicken Changezi हमारा बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। और इसे coriander leaves से, fresh coriander leaves से डालेंगे और इसको सर्व करेंगे। और जब भी, भी आप इसको सर्व करें तो ऊपर से kasuri methi और fresh cream से गार्निश करके ये सर्व करें। देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और खाने में तो इसका टेस्ट दुगना हो जाता है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे फीडबैक में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। एक लाइक तो बनता है तो ज़रूर से एक लाइक करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।